जय हिंद साथियों, आज हम बात करने वाले हैं 20 महत्वपूर्ण सवालों के बारे में। अगर आप इस सवाल का जवाब जानते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को पूरा वॉच करें। चलिए शुरू करते हैं। आपका पहला सवाल है, उत्तर प्रदेश में भगवान श्रीराम की जन्मभूमि अयोध्या किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? आपका ऑप्शन है A Ganga, B Godavari, C Saryu, D Yamuna. आपका सही जवाब है ऑप्शन सी सरयू। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में न्यूनतम अनुसूचित जनजाति है? आपका ऑप्शन है A Bijnor, B Lalitpur, C Ghazipur, D Chitrakoot. आपका सही जवाब है ऑप्शन डी चित्रकूट। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में न्यूनतम जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? आपका ऑप्शन है A Kharwar, B Buxa, C Vanrawat, D Thar. आपका सही जवाब है ऑप्शन सी वनरा। आपका अगला सवाल है, अशोक का चौदहवां वृहद शिलालेख प्राप्त हुआ था। आपका ऑप्शन है ए कुशीनारा में, बी कौशाम्बी में, सी कालसी में, डी कालपी। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी कालसी। आपका अगला सवाल है, प्राचीन काल में शूरसेन महाजनपद की राजधानी कहाँ पर थी? आपका ऑप्शन है A Kampilya, B Mathura, C Ahichchhatra, D कौ। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी मथुरा। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किस नेता ने किया? आपका ऑप्शन है A Mahatma Gandhi, B Chau Charan Singh, C Sardar Vallabh Bhai Patel, D Pandit Jawaharlal. आपका सही जवाब है ऑप्शन डी पंडित जवाहरलाल। आपका अगला सवाल है, संगम नगरी कुंभनगरी तीर्थराज उत्तर प्रदेश के किस नगर के उपनाम है? आपका ऑप्शन है A Ayodhya, B Prayagraj, Allahabad, C Mathura, D Malihabad. ल आपका सही जवाब है ऑप्शन बी प्रयागराज इलाहाबाद। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में थारू जनजाति की सर्वाधिक जनसंख्या है? आपका ऑप्शन है A Mirzapur, B Gorakhpur, C Allahabad, D दे। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी गोरख। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कांड कब हुआ? आपका ऑप्शन है ए 9 जुलाई 1925, बी 16 फरवरी 1925, सी 15 अगस्त 1925, डी 25 अगस्त 1925। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी 25 अगस्त 1925। आपका अगला सवाल है, प्राचीन काल में मथुरा किस महाजनपद की राजधानी था? आपका ऑप्शन है ए शूरसेन महाजनपद की, बी पांचाल महाजनपद की, सी कुरु महाजनपद की, डी मल्ल महाजनपद। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए शूरसेन महाजनपद। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में मुगलकालीन लाल किला कहाँ पर स्थित है? आपका ऑप्शन है A Kanpur, B Lucknow, C Fatehpur Sikri, D आ। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी आगरा। आपका अगला सवाल है, कुशीनगर किसकी राजधानी थी? आपका ऑप्शन है ए मग्गों की, बी लिच्छवियों की, सी शाक्यों की, डी मल्लों की। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी मल्लों की। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश के मथुरा नगर में किस शासक का स्तंभ लेख स्थित है? आपका ऑप्शन है A Kanishka, B Samudragupta, C Ashoka, D Bindusara. आपका सही जवाब है ऑप्शन सी अशोक। आपका अगला सवाल है, महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण किस स्थान पर हुआ था? आपका ऑप्शन है A Lumbini, B Kashi, C Kushinara, D Shravasti.
आपका सही जवाब है ऑप्शन सी कुशीनारा। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजाति कौन सी निवास करती है? आपका ऑप्शन है A Kharwar, B Buxa, C Tharu, D Mahigir. आपका सही जवाब है ऑप्शन सी थारू। आपका अगला सवाल है, गुप्तकाल में उत्तर प्रदेश के कौन से नगर व्यवसाय, शिक्षा व कला के प्रमुख केंद्र थे? आपका ऑप्शन है A Mathura, B Kaushambi, C Prayag, D सभी। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी सभी। आपका अगला सवाल है, राज्य की पठारी जनजाति का निवास जिला कौन सा है? आपका ऑप्शन है A Jaunpur, B Sonbhadra, C Azamgarh, D Varanasi. आपका सही जवाब है ऑप्शन बी सोनभद्र। आपका अगला सवाल है, भूखे को अन्न दो और प्यासे को पानी वाक्य किस कारक का है? आपका ऑप्शन है ए संप्रदान, बी अपादान, सी संबंध, डी अधिकरण। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए संप्रदान। आपका अगला सवाल है, हाल ही में उत्तर प्रदेश पुलिस के महानिदेशक के रूप में किसे चुना गया है? आपका ऑप्शन है A Mohammad Sameer, B Jagmohan Yadav, C Abhishek Chaudhary, D Musharraf Chaudhary. आपका सही जवाब है ऑप्शन बी जगमोहन यादव। आपका अगला सवाल है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में बैगा जनजाति निवास करती है? आपका ऑप्शन है A Allahabad, B Lalitpur, C Sonbhadra, D Mirzapur. इस सवाल का जवाब आप लोगों कमेंट बॉक्स में दे और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।